दो सवाल हैं विशाल ब्रिज जी का और इंदौर मालविया जी का, दोनों एक ही चीज से जुड़ा हुआ। Do you believe in crypto? और विशाल जी का है कि बिटकॉइंस क्या investment के लिए अच्छा है या बुरा। ऑनेस्टली मुझे अभी तक क्रिप्टो समझ में नहीं आया है उतने अच्छे तरीके से कि मैं उस पर राय दे सकूं। मोहित आप।
विशाल जी देखिए, शायद हो सकता है आपको मेरे व्यू थोड़े अजीब लगे और मुझे काफी जगह से ट्विटर पे भी थोड़ा सा बैशिंग मिलता है इसको लेकर। I am a firm believer of crypto. मुझे लगता है कि दुनिया आज नहीं दस साल बाद, बीस साल बाद क्रिप्टो की तरफ जाएगी ही जाएगी। It is it is a reality which no one can stop. It's an idea whose time has come actually. तो look, it's a it's a digital ledger, it's a peer to peer transaction. I don't know, मैं उसको शायद समझा नहीं पाऊंगा यहाँ पर, बट कहने का तात्पर्य यह है कि यहाँ पर कोई रेगुलेटरी इंटरवेंशन कभी नहीं हो सकता। ये आपकी पर्सनलाइज्ड फाइनेंशियल फ्रीडम है। Crypto basically you are getting free from the central banks and governments of the world. तो अभी आप जो भी पैसे का लेन देन करते हैं, कहीं किसी को पेमेंट करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो वहां पर एक इंटरमीडियरी हमेशा होता है और वो इंटरमीडियरी है आपकी गवर्नमेंट या सेंट्रल बैंक, राइट? आप उसको बाईपास नहीं कर सकते। उसने वो आपको पैसा दिया है, उस पैसे की ताकत उसके हाथ में है। जब वो मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स यूज करती है तो वो पैसा इन्फ्लेट होता है, इन्फ्लेशन से उस पैसे का वैल्यू नॉमिनल दर पे बढ़ता जाता है, राइट? वो क्यों बढ़ रहा है किसी को नहीं, मतलब किस पता है हमें क्यों हो रहा है, बट बट वो आपके कंट्रोल में नहीं है। Crypto is an scarce digital asset जो कि इन्फ्लेशनरी पॉलिसीज और मॉनेटरी टूल से इन्फ्लेट नहीं हो सकता, जिसका पूरा कंट्रोल आपके पास रहेगा, उसकी लॉक, उसका की, सब कुछ आपके हाथ में है। It's a peer to peer transaction, कोई इंटरमीडियरी मिडलमैन इन्वॉल्व नहीं है। एंड मुझे लगता है कि आज से 20 साल बाद ये दुनिया जिस तरह से इंटरनेट पर मिलती जा रही है और एक होती जा रही है, crypto is the future. Bitcoin रहेगा या नहीं रहेगा वो मैं नहीं बोल सकता। हो सकता है शायद डिजिटल करेंसी गवर्नमेंट्स निकाल लें, हो सकता है किसी और फॉर्म में डिजिटल करेंसी आ जाए, वो कहना मुश्किल है। But crypto as a concept will overpower everything.